अर्चना की सौ बात पर क्या प्रियंका की एक बात भारी पड़ेगी जिस तरीके से अर्चना लगातार फालतू के मुद्दे उठा रही है और पूरा घर जो है अब उसके मुद्दों से परेशान नजर आ रहा है अर्चना ने सारी हदे अगर कहा जाए तो पार कर दी है और जिस तरीके से अब वो घर में विकास या किसी और के साथ लड़ती नजर आ रही है उससे तो यही लगता है कि घर के सभी सदस्य उसके अब खिलाफ ही है हम आपको बता दें कि प्रियंका और अर्चना की लड़ाई हुई है जहां पर अर्चना को प्रियंका ने वो सारी बाते बताई जो अर्चना उसकी पीट पीछे बोलती थी और प्रियंका ने कहा तू बोलती है यह लड़की पर आए घर जाएगी यह लड़की ऐसे घर बोडी शेमिंग करती है और अब मैं इसके हाथ का क्या खाना खाऊंगी मैं अच्छा तो अपने आप खाना बना कर खालूंगी मुझे इतनी नेगिटिविटी नहीं चाहिए खाने में तो अर्चना लगातार यही कर रही थी यही बोल रही थी कैसी अप्रिंगिंग है कैसे सं पराज हुई है और उसने अर्चना को साफ साफ कह दिया है कि तू लोगों की परिवार तक जाती है बॉडी शेमिंग करती है एज शेमिंग करती है एक हद तक बरदाश किया जा सकता है तू मेरे लिए भी यह सारी चीज़े बोल रही थी तो अब प्रियंका ने खरी खोटी जो है अर्चना को सुना दी है और सो बात जो थी प्रियंका सौरी अर्चना की उस पर प्रियंका की यह सारी बाते भारी पड़ती नजर आ रही है क्योंकि प्रियंका जितने भी पॉइंट बोल रही है वो सब सही है और घर के लोग भी उससे एगरी करते हुए नजर आ रहे हैं तो आज रात को ये सारी चीजे जो है अपिसोड में दिखाई जाएगी तो फिलाल इसका प्रोमो जो है वो सामने आया है